Hello and welcome student, आज हमारा लेक्चर है बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स के बारे में। तो देखते हैं हम बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स। उसके पहले हम देखते हैं कि जो हमें बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स है तो इलेक्ट्रॉनिक्स का मतलब क्या होता है। तो उसकी यहाँ पे डेफिनेशन दी गई है, व्हाट इज इलेक्ट्रॉनिक्स। तो यहाँ पे उसकी मॉडर्न डेफिनेशन दी गई है, मतलब कि इलेक्ट्रॉनिक्स का मतलब हम रियल लाइफ में क्या यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे the science dealing with the development and application of device and system involving the flow of electrons in semiconductors। मतलब कि जो साइंस है या हम है कुछ डेवलप करने के लिए इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो का यूज़ करते हैं, तो उससे हम कुछ डेवलप करते हैं तो वो क्या हो गया, एक इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया। क्या हो गया, इलेक्ट्रॉनिक्स। मतलब कि जो साइंस या हम कुछ डेवलप करने के लिए जो इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो का इन्वॉल्व करते हैं उस चीज़ के अंदर, तो वो हमारा हो गया कम्प्लीटली मॉडर्न डेफिनेशन, मतलब कि इलेक्ट्रॉन्स की डेफिनेशन हो गई। मतलब आपको सिंपल इतना ही याद रखना है कि जब हम लोग डेवलप कर रहे हो तब वहाँ पे हम कुछ डेवलपिंग के लिए कोई डिवाइस या कुछ सिस्टम डेवलपिंग के लिए हम कुछ फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, जो फ्लो है इलेक्ट्रॉन्स का वो हम यूज़ कर सकते, यूज़ करते हैं, तो वो चीज़ कम्प्लीटली क्या बन जाती है, इलेक्ट्रॉनिक्स बन जाती है। क्या बन जाती है, इलेक्ट्रॉनिक्स। तो अब हम देखने वाले हैं कि बेसिक कंपोनेंट्स ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स, मतलब कि हमें आगे देखा कि डेफिनेशन क्या है इलेक्ट्रॉनिक्स, तो अब हम दे, देखेंगे बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स। तो उसके अंदर क्या क्या यूज होता है कंपोनेंट्स के अंदर। तो हमें यहाँ पे तीन चीज़ ज़्यादा ज़रूरी है इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए। पहला होता है वोल्टेज, दूसरा होता है करंट और तीसरा होता है एम्पियर्स। ये तीन चीज़ क्या है कि जो इलेक्ट्रिसिटी है उसको मेज़र करने की ये क्या है, तीन टाइप्स है। हम इलेक्ट्रिसिटी को कैसे मेज़र कर सकते हैं, तो ये तीन टाइप्स के ज़रिए हम इलेक्ट्रिसिटी को मेज़र कर सकते हैं। क्योंकि हम जो कोई भी चीज़ बनाने वाले हैं या डेवलप करने वाले उसके अंदर हम इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो का यूज़ करेंगे, तो वो फ्लो को हम कितने टाइप से मेज़र कर सकते हैं, तो वो ज़रूरी हो गया यहाँ। तो यहाँ पे हम तीन टाइप से मेज़र कर सकते हैं। पहला है वोल्टेज, दूसरा है करंट और तीसरा है एम्पियर्स। तो हम पहले देखने जा रहे हैं वोल्टेज। तो वोल्टेज हमने देखा कि एक मेजरमेंट है जो इलेक्ट्रिसिटी का मेजर करता है कि कितनी हम इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करते हैं या कितनी टाइप्स के हम कैसे कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो वोल्टेज के थ्रू हम कुछ किसी भी इलेक्ट्रिसिटी को क्या कर सकते हैं, हम मेजरमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम डीप में देखने वाले हैं वोल्टेज। तो वोल्टेज क्या है कि यहाँ पे पहला लिखा हुआ है, आपकी स्क्रीन में दिया गया है, potential refers to the possibility of doing work. हम किसी भी वर्क को करने के लिए किसी भी डिवाइस का यूज़ करते हैं या किसी पोटेंशियल वर्क करने के लिए किसी भी इलेक्ट्रोमैग्नेट फोर्स का यूज़ करते हैं। तो उसके अंदर हमें डिटेल में दिया गया है कि the symbol of potential different E मतलब कि जो हम कुछ पोटेंशियल वर्क करने के लिए किसी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक मोटिव फोर्स का यूज करते हैं तो उसको क्या बोल सकते हैं हम, वोल्टेज बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, वोल्टेज। यहाँ पे उसकी सिंपल डेफिनेशन भी दी गई है कि वोल्टेज का मतलब क्या है। The practical units of potential different is the volt. मतलब कि हम कुछ पोटेंशियल वर्क करने के लिए कुछ जो प्रैक्टिकल यूनिट्स का यूज करते हैं तो उसको क्या बोल सकते हैं, वोल्ट बोल सकते हैं। यहाँ पे उसको मेजरमेंट भी किया गया है कि वोल्टेज हम कैसे मेजरमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे उसने दिया गया है कि one, one volt is measure of the amount of work required to move one C of charge. यहाँ पे वन सी दिया गया। वन सी का मतलब क्या है कि वन करंट, क्या किया है, करंट। जब हमें वोल्ट का मेजरमेंट करना हो तो यहाँ पे क्या चीज़ हमको अटेंशन में रखनी है, ध्यान में रखनी है, वो यहाँ पे amount of the require work. मतलब कि हम जब वर्क करते हैं, कोई रिक्वायर वर्क करते हैं तो वो किस, किस अमाउंट में करते हैं, उसके अंदर किस अमाउंट का करंट यूज होता है, उससे यहाँ पे वोल्ट का मेजरमेंट हो सकता है। तो ये हमने कंप्लीटली देखा वोल्टेज कि वोल्टेज का मतलब क्या होता है, वोल्ट का मतलब क्या होता है। वोल्ट का मतलब सिंपल डेफिनेशन में हमने देखा कि the practical units of potential different is the volt. मतलब कि हम कुछ पोटेंशियल वर्क करने के लिए कुछ जो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स का यूज कर सकते हैं या प्रैक्टिकल यूनिट का यूज कर सकते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, वोल्ट बोलते हैं। तो ये हमने कंप्लीटली देखा वोल्ट। तो ये हो गया हमारा पहला वोल्ट। दूसरा आप देखने वाले हैं करंट। जो आगे हमने देखा था करंट, करंट यहाँ पे हमने कहाँ यूज किया था कि हम जब वोल्टेज का मेजरमेंट करते हो तो वहां पे हमने करंट का यूज किया था, कितने करंट का हम कितने अमाउंट ऑफ करंट का यूज कर सकते हैं, तो इसको बोलते हैं करंट। करंट अब हम डीप में देखने वाले हैं, तो अब देखते हैं current. When a charge is forced to move because of a potential different current is produce. मतलब कि हम कब, अ, किसी वर्क करने के लिए, पोटेंशियल वर्क करने किसी भी चीज़ या इलेक्ट्रॉनिक चीज़ का यूज़ करते हैं तो उसके अंदर कितने फोर्स से इलेक्ट्रॉनिक वे करते हैं तो वहाँ पे क्या यूज होता, वहाँ पे क्या प्रोसीड्यूस होता है, करंट। मतलब कि हम किसी सर्किट ले ले या हम किसी भी चीज़ जो इलेक्ट्रॉनिक्स है उसके अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी वे है वो कितने फोर्स से मूव करता है एक जगह से दू-, दूसरी जगह, तो वहाँ पे क्या करंट प्रोसीड्यूस होता है। In conductor free electron can be forced to move with relative ease since they require little work to be move. मतलब कि हम किसी चीज के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स है फ्रीली फोर्स के साथ मूव होता है एक जगह से दूसरी जगह, वहां पे करंट होता है वो लिटिल वर्क के अंदर क्या होता है, करंट प्रोसीड्यूस होता है। तो ये हो गई करंट, मतलब कि यहाँ पे उसने कंप्लीटली करंट की भी डेफिनेशन दी गई है, आपकी स्क्रीन के अंदर दिखाई गई होगी। So current is charge in motion, मतलब कि करंट कहाँ पे यूज होता है, यहाँ पे करंट कहाँ पे पैदा होता है। तो करंट क्या होता है कि जो चार्ज ऑफ मोशन है वहाँ पे करंट यूज होता है या करंट प्रोसीड्यूस होता है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं current is charge in motion. Current कहाँ पे चार्ज होता है या कहाँ पे यूज होता है, तो करंट मोशन के अंदर ही यूज होता है। जब इलेक्ट्रॉनिक्स के फ्लो है, इलेक्ट्रॉन्स है वो कितनी वे से जब किसी के अंदर फ्लो होते हैं या फिर एक जगह से दूसरी जगह पर मूव होते हैं, तो वहां पे करंट क्या होता है, प्रोड्यूस होता है, प्रोड्यूस होता है। ओके, उसके बाद देखना है the more the more electron in motion the greater the current, मतलब कि जितने भी सारे इलेक्ट्रॉन्स मोशन के अंदर मूव करते हो उतना ही करंट ज्यादा यूज होता है, मतलब उतना ही करंट ज्यादा पैदा होता है। यहाँ पे हमने करंट देखा कि करंट का मतलब क्या है कि current is charge in motion. Current कहाँ पे चार्ज होता है, मोशन के अंदर चार्ज होता है। मतलब कि जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स मूव कर रहे हो उतना ही ज्यादा करंट पैदा हो रहा है। तो ये हो गई करंट। आगे हमने देखा वोल्टेज के बारे में। वोल्टेज मतलब क्या था कि जो करंट था वो कितनी स्पीड से काम कर रहा है उसको मेजरमेंट करने के लिए वोल्टेज क्या यूज होता था। और अब देखेंगे हम, अब, अब हमने देखा करंट। तो करंट का मतलब भी हमने देखा कि करंट क्या है कि एक फ्लो है तो उसके अंदर कितने भी इलेक्ट्रॉन्स एक साथ वर्कआउट कर रहे हो या एक साथ मूव हो रहे हो वहां पे करंट चार्ज होता है। तो यह देख लिया हमने करंट। अब उसके बाद देखने वाले हैं एम्पियर्स, मतलब कि आगे हमने देखा वोल्टेज और करंट, तो यहाँ पे तीसरा है एम्पियर्स। तो यहाँ पे देखेंगे current indicate the intensity of the electricity in motion, मतलब कि करंट क्या इंडिकेट करता है, intensity of current in motion, मतलब कि करंट की जो मोशन है वो उसकी जो इंटेंसिटी है वो करंट इंडिकेट करता है। The symbol of current is I, मतलब कि जो करंट का सिंबल है उसको हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं, आई, मतलब कि इंटेंसिटी मतलब I. And is measurement is ampere, मतलब कि जो करंट का मेजरमेंट करते हैं उसकी इंटेंसिटी का जब मेजरमेंट करते हैं उसको क्या बोलते हैं, एम्पियर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एम्पियर। उसके बाद यहाँ पे एम्पियर की डेफिनेशन भी दी गई है यहाँ पे सेकंड लाइन में। The definition of current is I is equal to Q division T, मतलब कि आई का मतलब क्या हो गया, intensity is equal to Q. Q का मतलब भी हम आगे देखेंगे, टी का मतलब टाइम, Q का मतलब होता है चार्ज इन कोलम्बस, क्या होता है, चार्ज इन कोलम्बस, उसको बोलते हैं Q, और T का मतलब टाइम। तो यहाँ पे ये जो फॉर्मूला है उसको यहाँ पे डेफिनेशन के तौर पे यहाँ पे डिटेल में दिया गया, हम देखेंगे। मतलब कि where I is current in ampere, मतलब कि आई का मतलब क्या है, करंट इन एम्पियर में। Q is charge in coulombs, Q का मतलब क्या है कि जो वो चार्ज होता है करंट वो क्या होता है, Q, and T is timing in second.
मतलब कि वो कितने समय के अंदर, कितनी सेकंड के अंदर टाइमिंग चार्ज होता है, उसका टाइम मतलब टी। तो वो क्या हो जाता है, एक एम्पियर्स का फॉर्मूला हो जाता है। मतलब कि I is equal to Q division T। I मतलब इंटेंसिटी, Q मतलब चार्जेस की जो कोलम्बस होते हैं वो, और T मतलब टाइम इन सेकंड। तो ये हो गया एम्पियर। तो एम्पियर से भी हम मेजरमेंट कर सकते हैं करंट को, करंट से हम वोल्टेज को मेजरमेंट कर सकते हैं। तो ये हो गई एक मेजरमेंट की, इलेक्ट्रिसिटी मेजरमेंट के अंदर एम्पियर। तो ये क्या हो गया कि इलेक्ट्रिसिटी मेजरमेंट के अंदर एम्पियर, वोल्टेज और करंट। तो ये तीनों के तीनों चीज आपको खास ध्यान में रखनी होगी। पहला है वोल्टेज। वोल्टेज मतलब क्या, हमने आगे देखा वही है कि वोल्टेज मतलब practical units of potential different is the volt. मतलब कि हम कुछ पोटेंशियल वर्क करने के लिए जो पोटेंशियल यूनिट का यूज करते हैं उसको क्या बोलते हैं, वोल्ट बोलते हैं। दूसरा देखा हमने करंट, मतलब कि करंट का मतलब क्या होता है, current is charge in motion. जब किसी भी डिवाइस के अंदर या किसी भी सर्किट के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो है वो एक जगह से दूसरी जगह पे मूव होता है, तो वहां पे क्या होता है कि करंट वो प्रोड्यूस होता है। क्या होता है, करंट का प्रोड्यूस, करंट का उत्पन्न होता है, तो वहां पे करंट पैदा होता है। उसके बाद हमने देखा एम्पियर्स। तो एम्पियर्स का मतलब क्या हो गया कि I is equal to Q divide by T। मतलब कि जब I का मतलब क्या हुआ कि current indicate the intensity of the electricity in motion. मतलब कि जो करंट की जो इंटेंसिटी है वो क्या हो गया I। Q का मतलब हो गया Q is charge in coulombs, मतलब कि वो इंटेंसिटी किस तरह से चार्ज होती है वो क्या हो गया, Q हो गया। और T का मतलब टाइम, मतलब कि वो किस टाइम के अंदर, कितनी सेकंड के अंदर वो चार्जेस होते हैं, तो वो हो गया टाइम। तो ये हो गया एम्पियर। तो यहाँ पे हमने तीन चीज देखी। अब आगे देखने वाले हैं क्लोज सर्किट। एक न्यू टॉपिक हम देखने वाले हैं क्लोज सर्किट। तो क्लोज सर्किट क्या होती है तो हम देखेंगे। In application require the use of current. किसी भी एप्लीकेशन के अंदर हम जो करंट का जरूरत रहती है, electrical components are arrange in the form of circuit. मतलब कि जो इलेक्ट्रिक जो हम कंपोनेंट्स देखे आगे आगे किस किस तरह के, तो के वोल्टेज देखा, करंट देखा, उसके बाद एम्पियर। जो एक सर्किट के अंदर जो क्या होते हैं अरेंज होते हैं उसको क्या बोलते हैं, सर्किट बोलते हैं। A circuit is defined as a path for current flow. मतलब कि जो करंट का फ्लो डिफाइन करने के लिए उसका पाथ है डिफाइन करने के लिए सर्किट का यूज होता है। तो ये हो गई सर्किट। यहाँ पे उसका एग्जांपल दिया होगा है। तो ये एक सर्किट का फ्लो। यहाँ पे कोई बैटरी या किसी इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रॉनिक का सोर्स है, किसी इलेक्ट्रॉनिक का सोर्स है। यहाँ पे एक प्लस होता है, एक माइनस होता है। माइनस होते हैं वो माइनस से निकलकर फ्लो एक सर्किट के फ्लो के अंदर से प्लस तक पहुंचते। तो ये कंप्लीटली क्या हो गया, एक इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो हो गया। तो ये क्या होता है, सर्किट हो गई। यहाँ पे आपको क्लोज सर्किट, क्लोज सर्किट मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे देखने जाए तो यहाँ पे फ्लो से लेकर यहाँ पे सोर्स पे लेकर सोर्स तक, माइनस से लेकर प्लस तक कहाँ पे भी सर्किट खुली नहीं है। तो ये हो गई क्लोज सर्किट जो चारे तरफ से बंदी है। यहाँ पे एक बल्ब हो गया है जो या क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी से ऑन होता है। तो ये हो गई क्लोज सर्किट। क्या हो गई? क्लोज सर्किट। उसके बाद हम देखने वाले हैं ओपन सर्किट। तो क्लोज सर्किट का मतलब क्या हो गया कि वो कंप्लीटली कंप्लीटली क्या होती है, क्लोज होती है, कहाँ से भी उसका इलेक्ट्रॉन का फ्लो बाहर नहीं निकलता है। तो ये हो गई कंप्लीटली क्लोज सर्किट। अब हम देखने वाले हैं ओपन सर्किट। ओपन सर्किट का मतलब क्या? Current can only exist when there is conductive path. Current कहाँ पे एग्जिस्ट होता है? कंडक्टिव पाथ के अंदर। In the circuit I is equal to zero, मतलब कि आई का मतलब क्या हो गया, इंटेंसिटी हो गया, इंटेंसिटी वो जीरो है। Since there is no conductor between points A and B, मतलब कि जो इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो सर्किट के अंदर बह रहा है वहां पे ए और बी पॉइंट है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ए और बी, वहां से कोई चीज कंडक्टर है ही नहीं जो एक दूसरे को कनेक्ट कर सकते। तो ये क्या हो गई, एक कंप्लीटली ओपन सर्किट हो गई। वहां पे हमने क्लोज सर्किट में देखा था, हम दोनों को कंपैरिजन कर सकते हैं। यहाँ पे क्या था कि ये जो फ्लो था सर्किट के अंदर का, वहां पे यहाँ पे कंडक्टर था, एक बल्ब तरीका, बल्ब क्या था, एक कंडक्टर का, जो एक सर्किट को दूसरी सर्किट या एक फ्लो को दूसरे फ्लो से कनेक्ट करता था। बट ओपन सर्किट के अंदर क्या है कि यहाँ पे जो फ्लो है वो ए और बी पॉइंट से कंडक्ट नहीं हो सकता है, मतलब कि वहां पे कोई कंडक्टर है नहीं। तो ये क्या हो गई, एक ओपन सर्किट हो गई जो दोनों तरफ से खुली है, मतलब कि बंद नहीं है, कंप्लीटली ओपन सर्किट, यहाँ से दो पॉइंट से ओपन है। तो ये क्या हो गई, ओपन सर्किट हो गई। तो ओपन सर्किट का मतलब यही है कि आपके जो सर्किट के अंदर का फ्लो है उसके अंदर कंडक्टर नहीं है, तो वो क्या हो गया, ओपन सर्किट हो गया। तो ये हमने देखी ओपन सर्किट और क्लोज सर्किट को। ओपन क्लोज सर्किट के अंदर क्या था कि जो सर्किट थी उसके अंदर कंडक्टर था जो एक फ्लो को दूसरे फ्लो के अंदर कंडक्ट करता था, मतलब कंप्लीटली उसको फ्लो को कनेक्ट करता था। तो ये हो गई क्लोज सर्किट। और दूसरी हमने देखी ओपन सर्किट। तो ओपन सर्किट का मतलब क्या हुआ कि जो फ्लो है, जो इलेक्ट्रॉन्स का सर्किट के अंदर फ्लो है और ए और बी पॉइंट से दोनों अलग अलग है, मतलब कि दोनों जुड़े हुए नहीं है, वहां पे कोई कंडक्टर नहीं है। तो ये दोनों के दोनों क्या है, ओपन है, ए और बी पॉइंट ओपन है। तो ये क्या होगी, ओपन सर्किट होगी। तो यहाँ पे हमने दो टाइप्स देखे। उसके बाद हम देखते हैं डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन फ्लो, मतलब कि जो इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो है वो किस तरह के सर्किट के अंदर डायरेक्शन करते हैं, तो वो अब हमें देखना है कि प्लस क्या है, माइनस क्या है। जो प्लस वाले हैं मतलब कि पॉजिटिव जो होते हैं फ्लो, पॉजिटिव इलेक्ट्रॉनिक्स होते हैं और माइनस वाले नेगेटिव इलेक्ट्रॉनिक्स होते हैं, तो उसका मतलब क्या है, तो अब हम देखेंगे। तो direction of flow Of electron flow, direction of electron flow. The direction of electron flow is our circuit from the negative side of the battery. जो डायरेक्शन कहाँ से स्टार्ट होता है, नेगेटिव साइड से स्टार्ट होता है। बैटरी है, यहाँ पे कोई सोर्स है, मतलब कि यहाँ आप मान लीजिए बैटरी है, वो बैटरी का प्लस और माइनस दो टाइप्स होते हैं। उसके अंदर जो माइनस से स्टार्ट होता है कहाँ तक जाता है, प्लस के अंदर। तो ये एक फ्लो हो गया हमारा, सिंपल डायरेक्शन का फ्लो माइनस से लेके प्लस तक जाता है, मतलब कि माइनस के साथ स्टार्ट होकर सर्किट के अंदर प्लस की तरफ फ्लो करता है। तो ये हो गई हमारी डायरेक्शन इलेक्ट्रॉन्स फ्लो। उसके बाद है, उसके बाद है the load of resistance back the positive side of the battery, मतलब कि ये जो यहाँ से प्लस हो, माइनस से होकर प्लस तक जाता है, बट उसके अंदर कोई रेजिस्टेंट आता है, उसके फ्लो के अंदर कोई रेजिस्टेंट आता है। रेजिस्टेंट मतलब क्या होता है, कोई दिक्कत आती है तो वो क्या वहां से फिर क्या होता है, प्लस की तरफ मूव करने लगता है, मतलब कि वो उसका साइड जो होता है कंप्लीटली चेंज हो जाता है। यहाँ पे मान लीजिए कि यहाँ ये माइनस से लेकर प्लस तक जा रहा है, बट उसके अंदर यहाँ पे कोई रेजिस्टेंट है तो यहाँ से माइनस से लेकर यहाँ तक जाएगा और प्लस से लेकर भी यहाँ तक जाएगा। तो ये क्या हो गया, एक कंप्लीटली डायरेक्शन हो गया। तो ये देखा हमने simple direction of electrons of flow direction देखा। उसके बाद हम देखने वाले हैं डायरेक्शन ऑफ कन्वेंशनल करंट। जो कन्वेंशनल करंट होता है उसके अंदर कैसा, उसका डायमेंशन कैसा रहता है, तो अब देखेंगे, अब देखने वाले हैं कन्वेंशनल करंट का direction. The direction of convention current in our circuit, in our circuit मतलब कि सर्किट के अंदर जो कन्वेंशनल करंट होता है वो from the positive side of the battery, positive side जो बैटरी का पॉजिटिव साइड से वहां से स्टार्ट होता है, तो the load resistance back to the negative side of the battery. तो वो प्लस से लेके माइनस तक चल रहा है, वो फ्लो का प्लस से चालू होता है, जो बैटरी का प्लस पॉइंट है वहां से चालू होकर जो कंप्लीटली सर्किट के अंदर फ्लो होकर माइनस तक फ्लो होता है, मतलब डायरेक्शन होता है। उसके अंदर जब कोई रेसिस्टेंट आता है उसका मतलब क्या होता है कि ये प्लस और माइनस, प्लस रेसिस्टेंट की तरफ जा रहा है, उसके बाद क्या होता है कि माइनस से लेकर रेसिस्टेंट की तरफ। बट आपको सिंपली यहाँ पे इतना याद रखना है कि जो कन्वेंशनल करंट है वो प्लस से स्टार्ट होकर माइनस तक जाता है, और जो सिंपल इलेक्ट्रॉन्स फ्लो है वो क्या होता है कि माइनस से लेकर प्लस तक काम करता है। तो ये हो गए डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्लो, मतलब कि जो इलेक्ट्रॉन्स है उसके फ्लो का डायरेक्शन क्या है। तो आपको कोई पूछे सिंपल इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो के बारे में, उसके डायमेंशन के बारे डायरेक्शन के बारे में। तो उसके अंदर आपको क्या कहना है कि माइनस से लेके जो हमारी बैटरी है उसको माइनस से लेके सर्किट के अंदर प्लस तक फ्लो करता है, मूव होता है, वो है सिंपल इलेक्ट्रॉन्स फ्लो। उसके बाद है कन्वेंशनल करंट डायरेक्शन, तो उसके अंदर क्या होता है कि प्लस से लेके माइनस तक फ्लो होता है, तो ये हो गया हमारा डायरेक्शन। अब उसके बाद हम देखने वाले हैं डायरेक्ट करंट। जो करंट है वो डायरेक्ट मतलब डायरेक्ट करंट क्या होता है, और उसके बाद है अल्टरनेटिंग करंट, मतलब कि डायरेक्ट करंट और अल्टरनेटिव करंट दोनों क्या होता है। तो हम पहले देखते हैं डायरेक्ट करंट। तो circuit that power by battery source are term direct current circuit. मतलब यहाँ पे आपको एक डायरेक्ट करंट का क्या दिया गया हुआ है, तो चार्ट दिया गया है। तो डायरेक्ट करंट क्या काम करता है, वो माइनस से लेके प्लस तक काम करता है, बीच में कोई लोड होगा मतलब कि कोई रेसिस्टेंट होगा, वहाँ से लेकर माइनस से लेके प्लस तक काम करता है, वो है direct current. It is flow of charge in just one direction, मतलब कि डायरेक्ट करंट, करंट, डायरेक्ट करंट है वो क्या होता है कि एक फ्लो के अंदर ही काम करता है, वो एक डायरेक्शन के ही अंदर काम करेगा, वो एक डायरेक्शन के, एक डायरेक्शन के अंदर ही चार्ज होगा, माइनस से लेकर प्लस तक ही काम करेगा। तो ये सर्किट के अंदर माइनस के साथ होता, माइनस से स्टार्ट होता है डायरेक्ट करंट और जो प्लस तक जाता है, तो ये हो गया डायरेक्ट करंट। उसके बाद है अल्टरनेटिंग करंट, मतलब कि यहाँ से डायरेक्ट करंट से सिंपल उल्टा, डायरेक्ट करंट होता था वो माइनस से स्टार्ट होता था, बट अल्टरनेटिव करंट है वो उसको पता ही नहीं कहाँ से स्टार्ट होना है, तो वो दोनों तरफ मूव करेंगे। मतलब कि यहाँ पे ऊपर आपने देखा, यहाँ पे हम दोनों की कंपैरिजन करते हैं, दोनों चार्ट की कंपैरिजन करते हैं, यहाँ पे बैटरी है वो क्या करती है माइनस से लेकर प्लस पर करंट, मतलब यहाँ पे जो है वो क्या है अल्टरनेटिंग करंट है, तो उसको पता ही नहीं है कौन सा प्लस है और कौन सा माइनस है, तो वो दोनों तरफ से काम करेगा, एक माइनस से लेके दोनों तरफ जाएगा और प्लस से लेके भी दोनों तरफ जाएगा, पता चला। तो ये क्या हो गया एक अल्टरनेटिव करंट। और डायरेक्ट करंट का मतलब क्या होता है, एक फ्लो में ही, एक ही फ्लो में काम करता है, और अल्टरनेटिव करंट होता है वो दोनों के अंदर काम करता है, एक प्लस के अंदर भी काम करता है, प्लस से माइनस तरफ भी जाता है और माइनस से प्लस तरफ भी आता है। तो एक ही सर्किट के अंदर दो तरफ के क्या हो सकते हैं करंट, दो तरफ के डायरेक्शन हो, हो सकते हैं। तो अल्टरनेटिव करंट के अंदर एक ही सर्किट के अंदर दो तरफ के क्या होता है डायरेक्शन हो सकते हैं, या और डायरेक्ट करंट के अंदर एक ही सर्किट के अंदर एक ही तरफ डायरेक्शन हो सकते हैं। तो ये हो गई हमारी डायरेक्ट करंट और अल्टरनेटिंग करंट। तो आगे हमने क्या देखा कि इलेक्ट्रॉनिक्स का फ्लो देखा, उसके बाद हमने देखा डायरेक्ट करंट। अब हम देखने वाले हैं रेसिस्टेंट। क्या देखने वाले हैं रेसिस्टेंट, मतलब कि जो हमारा फ्लो है, जो हमारी सर्किट है, उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉनिक्स फ्लो होते हैं एक जगह से दूसरी जगह पे मूव होता है, तो उसके अंदर क्या क्या रेसिस्टेंट, रेसिस्टेंट हो सकते हैं। तो ये मतलब उसका मतलब क्या हो गया एक रेसिस्टेंट को वहां पे उसको कहाँ कहाँ पे दिक्कत आ रही है, तो वो क्या हो गया एक रेसिस्टेंट हो गया।
Opposition to the flow of current is term resistance. मतलब जो फ्लो है उसका जो ओपोजिशन है उसको क्या बोल सकते हैं हम? रेसिस्टेंट बोल सकते हैं। जो अवरोध है उसको क्या बोल सकते हैं हम? रेसिस्टेंस। जो फ्लो का अवरोध है उसको रेसिस्टेंट बोल सकते हैं। The fact that a wire can become hot from the flow of current evidence of resistance. मतलब कि कई बार आपने देखा होगा रियल लाइफ के अंदर जो कोई वायर होता है उसके अंदर क्या होता है, जो केबल होता है उसके अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कर रही है तो वहाँ पे कई बार क्या होता है कि वो एकदम हॉट हो जाते हैं, तो वो क्या कह सकते हैं, वो ही एक रेसिस्टेंस ही है, वन टाइप उसको क्या बोलते हैं रेसिस्टेंस, कि वो बहुत हीट हो जाने से हम उसको वहाँ पे बैटरी वहाँ बहुत हीट हो जाने से वहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की जो मूव है वो कम हो जाएगा, तो वो एक रेसिस्टेंस ही हम बोल सकते हैं। उसके बाद ये conductors have very little resistance, मतलब कि कंडक्टर के अंदर क्या होता है, वेरी लिटिल रेसिस्टेंस होता है, और instructor have large amount of resistance. तो यहाँ पे कंडक्टर और इंस्ट्रक्टर क्या होता है, कंडक्टर मतलब क्या हो, यहाँ पे आपको साइड में इमेज दी गई है उसके अंदर आपको बता कि जो यहाँ पे कोई केबल है, केबल के अंदर जो मेन जो केबल होते हैं मेटल के केबल, उसको क्या बोलते हैं कंडक्टर। उसके बाद उसके ऊपर क्या होता है, एक कवर होता है, केबल के ऊपर एक कवर होता है, तो उस कवर को क्या बोलते हैं इंस्ट्रक्टर। तो कई बार हमें फ्लो के दौरान जो कंडक्टर है उसके अंदर हमें बहुत कम रेसिस्टेंस मिल सकते हैं। मतलब कि यहाँ पे क्या होता है कि जो भी कोई करंट कोई केबल के अंदर फ्लो होता है तो उसके अंदर जो कंडक्टर होते हैं उसके अंदर बहुत कम रेसिस्टेंट होते हैं, और इंस्ट्रक्टर होते हैं तो उसके अंदर बहुत ज़्यादा, क्योंकि वायर ब्रेक हो जाने का भी दिक्कत रहती है और दूसरा कई ज़्यादा दिक्कत रहती है। तो ये कंडक्टर के अंदर हमें कम रेसिस्टेंस दिखेंगे और इंस्ट्रक्टर के अंदर हमें ज़्यादा रेसिस्टेंस देखेंगे। तो ये हो गया रेसिस्टेंस। रेसिस्टेंस मतलब क्या होता है कि जो इलेक्ट्रिसिटी फ्लो है उसके अंदर कोई दिक्कत पैदा होती है या कोई अवरोध पैदा होता है तो उसको क्या बोलते हैं हम, रेसिस्टेंस। उसके अंदर हमने दो देखा, कंडक्टर और इंस्ट्रक्टर। मतलब कि कंडक्टर का मतलब क्या होता है कि जो वायर होता है, वायर के अंदर के जो मेटल के तार होते हैं उसको क्या बोलते हैं हम, कंडक्टर बोलते हैं, और वायर के ऊपर जो उसका कवर होता है तो उसको बोलते हैं इंस्ट्रक्टर। तो ये दोनों हो गया हमारा। तो यहाँ पे हमने देखा रेसिस्टेंट। अब हम देखने वाले हैं रेसिस्टर, कि रेसिस्टर कौन कौन टाइप से हो सकते हैं। आगे हमने देखा रेसिस्टेंस मतलब कि अवरोध। अब उसके अंदर हमें कोई अवरोध पैदा करना है तो उसके अंदर हम क्या क्या चीज का यूज कर सकते हैं। तो उसके अंदर है पहली रेसिस्टर। क्या है रेसिस्टर? A resistor impede the flow of electricity through a circuit. मतलब कि हमें सर्किट के अंदर कुछ अवरोध कंप्लीट पैदा करना है तो वहां पे हम का, क्या यूज कर सकते हैं, रेसिस्टर का यूज करते हैं। Resistor have a set a value, मतलब कि रेसिस्टर क्या है, एक वैल्यू का सेट है, उसको क्या बोलते हैं, रेसिस्टर बोलते हैं। Since voltage, current and resistor are related तो ओहम्स लॉ, मतलब कि जो वोल्टेज, करंट और रेसिस्टेंस है वो ओहम्स का लॉ है, जो हम आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे, उसके अंदर जुड़ा हुआ है, उसके अंदर related. Resistor are good way to control voltage and current in your circuit. मतलब कि रेसिस्टेंट क्या है, कंट्रोल करने का। क्या कंट्रोल करने का, क्योंकि हमारा जो इलेक्ट्रिसिटी वे है उसका वोल्टेज है या करंट, करंट है, उसको हमें सर्किट के अंदर कंट्रोल करना है। तो ये गुड वे हो गया रेसिस्टेंट का यूज करके हम इसको सिंपली वोल्टेज या करंट को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये क्या हो गया हमारा रेसिस्टेंट। यहाँ पे आपको रेसिस्टेंट का फ्लो, रेसिस्टेंट मतलब क्या होता है, ये जिगजैग वाली लाइन, तो उसको क्या बोलते हैं हम, रेसिस्टेंट बोलते हैं। जो एक फ्लो है उसके अंदर हम जिगजैग वाली लाइन है उसको क्या बोलते हैं, रेसिस्टेंट बोलते हैं। यहाँ पे आपको एक रेसिस्टेंट का क्या दिया गया है, उसका इमेज दी गई है, उसको क्या बोलते हैं, यह एक रेसिस्टर है। क्या है, रेसिस्टर। तो ये हो गए हमारे रेसिस्टर। अब हम देखने वाले हैं मोर ऑन रेसिस्टर, मतलब कि आगे हमने क्या देखा कि रेसिस्टर क्या काम करता है, क्योंकि हमें सर्किट के अंदर कोई इलेक्ट्रिसिटी या उसका वोल्टेज या करंट को हमें कंट्रोल करना है, तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं, रेसिस्टर का यूज करते हैं। तो रेसिस्टर अब कैसे काम करता है, उसके अंदर जो, अ, कलर कोड होते हैं वो अब हम डिटेल में देखेंगे। तो resistor, more on resistor, resistor colour code. तो जो कलर कोड हम क्या देखेंगे, अब कलर कोड देखेंगे रेसिस्टर के अंदर। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे रेसिस्टर का एक इमेज दी गई, उसके अंदर क्या है, यहाँ पे अलग-अलग कलर दिए गए हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट बैंड, उसको क्या बोलते हैं, बैंड बोलते हैं। तो वो फर्स्ट रेड वाला है उसको फर्स्ट बैंड बोलते हैं, दूसरा है उसको सेकंड बैंड बोलते हैं, तीसरा है तो मल्टीप्लायर बैंड बोलते हैं, और चौथा है वो टॉलरेंस बैंड बोलते हैं। तो ये सब बैंड हो गए। तो ये जो रेसिस्टर है उसके अंदर अलग-अलग सारे बहुत सारे बैंड होते हैं। यहाँ पे उसको दिया गया है A band, B band, C band और डी बैंड। पहले बैंड को बोलते हैं फर्स्ट या ए बैंड बोल सकते हैं, दूसरे बैंड को हम बोल सकते हैं बी बैंड या सेकंड बैंड, तीसरे बैंड को हम बोल सकते हैं सी या मल्टीप्लायर बैंड्स, और चौथे बैंड है तो उसको क्या बोलते हैं, चौथे बैंड को बोल सकते हैं टॉरेंस या डी बैंड। तो यहाँ पे उसको डीप में दिया गया है। तो ये फर्स्ट बैंड, फर्स्ट बैंड का मतलब क्या होता है, उसका मतलब क्या होता है, first number. First band means first number. Second band mean क्या होता है, second number. Third band means क्या होता है, जीरो या मल्टीप्लायर भी हो सकता है। फोर बैंड मतलब टॉरेंस हो सकता है। तो ये हमारी हो गई कलर कोड। तो अब अब कलर कोड को हम डीप में देखेंगे। तो ये हमारा क्या हो गया कि बैंड। तो बैंड किसको बोलते हैं, कितने सारे बैंड एक रजिस्टर के अंदर आते हैं। तो यहाँ पे हमने सब कुछ एक इमेज के थ्रू देखा कि यहाँ पे अलग अलग कलर के जो भी बैंड होते हैं उसको बैंड कहते हैं। पहला बैंड होता है उसको फर्स्ट बैंड बोलते हैं, दूसरा होता है सेकंड बोलते हैं, या ए बी सी डी उसको भी नाम आप काउंट कर सकते हो। उसके अंदर यहाँ पे हमने वैल्यू देखी कि फर्स्ट बैंड के अंदर फर्स्ट नंबर होता है, सेकंड बैंड के अंदर सेकंड सेकंड नंबर होता है, थर्ड थर्ड बैंड के अंदर मल्टीप्लायर बैंड भी हो सकते हैं, एक से ज़्यादा बैंड भी हो सकते हैं। मतलब कि यहाँ के फर्स्ट बैंड है उसके अंदर सिर्फ वन ही रहेगा, सेकंड है तो उसके अंदर टू ही रहेगा, बट थर्ड है तो उसके अंदर मल्टीपल भी हो सकते हैं, मल्टीपल बैंड भी हो सकते हैं, और फोर है तो उसके अंदर टॉलरेंस भी हो सकते हैं। तो अब उसको हम डिटेल में देखेंगे जो कलर कोड। तो ये ट्रांजिस्टर के कलर कोड, यहाँ पे आपको साइड में रियल लाइफ की जो ट्रांजिस्टर है या फिर रेसिस्टर रेसिस्टर है उसकी इमेज दी गई। तो उसके अंदर अलग अलग कलर के जो क्या होते हैं, एक बैंड होते हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि अलग अलग कलर के जो बैंड होते हैं उसका काम क्या है, वो कितनी जो मेमोरी है या कितनी भी वोल्टेज है वो कंट्रोल कैसे करता है, तो यहाँ पे हम देखेंगे। तो यहाँ पे अलग अलग देखें, यहाँ पे ब्लैक से लेके नॉन तक इतने सारे यहाँ पे कलर कोड दिए गए हैं। तो यहाँ पे हम पहले देखते हैं ब्लैक। जब ब्लैक कलर होता है फर्स्ट फर्स्ट बैंड के अंदर तो वो जीरो नंबर काउंट करता है। सेकंड बैंड के अंदर यहाँ पे हम दूसरी इमेज में देखेंगे, सेकंड बैंड के अंदर हमें ब्लैक कलर दिख रहा है तो वहां पे हमें जीरो बैंड, और थर्ड के अंदर देखेंगे तो टेन की मल्टीप्लाई करेगा, टेन के साथ जो उसका मल्टीप्लाई करेगा, वन है या टू है उसका मल्टीप्लाई, और फोर है वो टॉलरेंस है तो उसका कुछ मल्टीप्लाई होगा नहीं, उसकी वैल्यू कुछ नहीं होगी, नल रहेगी। तो यहाँ पे हमने ब्लैक में देखा। उसके बाद ये ब्राउन, जब ब्राउन फर्स्ट बैंड के अंदर होता है, फर्स्ट मीन आगे होता है, तो उसकी वैल्यू क्या काउंट होती है, वन होती है। सेकंड के अंदर होता है तो भी वन होती है, और थर्ड के अंदर होता है तो one into ten into one होते हैं। और फोर्थ बैंड के फोर्थ बैंड के अंदर होता है तो प्लस और minus one F, one F होते हैं। उसके बाद है रेड, रेड होता है जो फर्स्ट बैंड के अंदर तो उसकी वैल्यू हो जाती है टू। उसके बाद है सेकंड बैंड, उसकी वैल्यू हो जाती है टू। उसके बाद है टेन इंटू टू। उसके बाद फोर बैंड के अंदर हो तो प्लस और माइनस टू परसेंटेज होता है वोल्टेज। ऑरेंज के अंदर होती है तीन, फर्स्ट और सेकंड बैंड के अंदर होती है तीन, थर्ड बैंड के अंदर होती है तीन तीन इंटू टेन, मतलब कि थ्री इंटू टेन। उसके बाद फोर बैंड में कुछ नहीं है। तो यहाँ पे सब कुछ आपको कलर कोड के जरिए बताया गया है कि यहाँ पे कितने वोल्टेज है वो, वो कम करता है या कंट्रोल करता है। यहाँ पे फोर्थ बैंड है वो वोल्टेज के आपको अंदर परसेंटेज के अनुसार दी गई है कि कितने परसेंटेज इसके अंदर कंट्रोल करता है। तो यहाँ पे ब्राउन के अंदर है प्लस और माइनस वन परसेंटेज, सेकंड है रेड के अंदर तो प्लस और माइनस टू परसेंटेज, उसके बाद है ग्रीन, तो ग्रीन है वो 0.5 परसेंटेज है, ब्लू है वो 0.25 है, वायोलेट है वो 0.1 परसेंटेज है, उसके बाद है ग्रे है तो ग्रे का 0.05 परसेंटेज हो जाता है, और उसके बाद है प्लस और माइनस फाइव परसेंटेज गोल्ड का है, टेन का मतलब क्या होता है, परसेंट टेन परसेंटेज होता है, और नन का मतलब ट्वेंटी, मतलब नहीं इसके सबसे ज़्यादा जो है वो टेन और ट्वेंटी का जो सिल्वर बॉन्ड होता है वो सबसे ज़्यादा वोल्टेज कंट्रोल करता है, उसके बाद जो नम है वो सबसे ज़्यादा वोल्टेज कंट्रोल कर सकता है। तो ये हमने देखा रेसिस्टर, रेसिस्टर का मतलब क्या है, वो कैसे दिखता है रियल लाइफ के अंदर, उसके अंदर जो अलग अलग कलर होते हैं उसका मतलब क्या है, उस किसको बैंड बोलते हैं, बैंड का मतलब क्या होता है, उसके अंदर कितनी वैल्यू रहती है, कौन सा बैंड सबसे ज़्यादा वैल्यू को सेव करता है या सबसे ज़्यादा वोल्टेज को कंट्रोल करता है, तो वो आज हमने देखा। तो ये हो गया हमारा रेसिस्टर। तो आज हम इतना तक ही रहने देंगे। तो आज हमने क्या क्या देखा, तो हम फर्स्ट स्लाइड से देखेंगे कि आज हमने क्या देखा। तो पहले हमने क्या देखा, इलेक्ट्रॉन्स के जो डेफिनेशन थी वो डेफिनेशन देखी, उसका मतलब क्या था कि कोई भी हम जो कोई चीज़ डेवलप करना चाहते हैं या कोई डिवाइस डेवलप करते हैं उसके अंदर हम कोई फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का इन्वॉल्व करते हैं तो यो वो क्या हो जाता है, इलेक्ट्रॉन्स हो जाता है। क्या हो जाता है, इलेक्ट्रॉनिक्स हो जाता है। तो ये हमने डेफिनेशन देखी। उसके बाद हमने वोल्टेज देखा कि वोल्टेज का मतलब क्या है। तो वोल्टेज क्या है, इलेक्ट्रॉन्स के कंपोनेंट्स, उसकी अलग अलग टाइप्स है। तो उसके अंदर पहला देखा वोल्टेज, दूसरा देखा करंट, उसके बाद देखा एम्पियर। तो वोल्टेज का मतलब क्या था कि जो practical units of potential difference is the volt, मतलब कि जो प्रैक्टिकल यूनिट्स होते हैं उसको क्या बोलते हैं हम, वोल्टेज बोलते हैं। करंट को क्या बोलते हैं कि जब current is charge in motion, मतलब करंट कब चार्ज होता है, मोशन के, जब इलेक्ट्रॉन्स के जो एक जगह से दूसरी जगह पे मूव होते हैं तब वहां पे करंट प्रोड्यूस होता है। उसके बाद देखा हमने एम्पियर। एम्पियर का मतलब यहाँ पे देखा I is equal to Q by T, I is equal to Q division T। तो ये क्या हो गया, एम्पियर हो गया। एम्पियर क्या मेजर करता है, इंटेंसिटी ऑफ करंट। करंट की जो इंटेंसिटी वो एम्पियर मेजर करता है। तो उसके बाद हमने देखा क्लोज सर्किट। क्लोज सर्किट का मतलब क्या था, क्लोज सर्किट मतलब कि जो एक फ्लो है, सर्किट का फ्लो, उसके अंदर एक कंडक्टर जुड़ा होता है जो किसी भी तरह का फ्लो को टूटने नहीं देता है। तो ये हो गई कंप्लीटली क्लोज सर्किट हो गई। क्या हो गई, कंप्लीटली क्लोज सर्किट। उसके बाद हमने देखा ओपन सर्किट। तो ओपन सर्किट के अंदर क्या होता है कि क्लोज ओपन सर्किट के अंदर क्या होता है कि जो इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो है या सर्किट का फ्लो है उसके अंदर कंस्ट्रक्टर नहीं होता है। तो कंस्ट्रक्टर नहीं होने से यहाँ पे हम रियल एग्जांपल के थ्रू देख सकते हैं, ओ और बी क्या है, ओपन ही है, तो यहाँ पे वो दोनों कनेक्ट नहीं हो सकते, फ्लो कनेक्ट नहीं हो सकता, तो उसको क्या बोलते हैं, ओपन सर्किट। तो ये सर्किट क्या हो गया, एक ओपन हो गई, तो इसको बोलते हैं ओपन सर्किट। उसके बाद हमने देखा डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्लो, तो मतलब कि सिंपल जो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो कैसा होता है, तो प्लस माइनस से लेके प्लस तक जो फ्लो होता है तो उसको क्या बोलते हैं, सिंपल इलेक्ट्रॉन्स फ्लो। उसके बाद हमने देखा कन्वेंशनल करंट का डायरेक्शन, तो कन्वेंशनल करंट का डायरेक्शन क्या होता है, प्लस से लेके माइनस तक होता है, तो उसको क्या बोलते हैं, कन्वेंशनल करंट। उसके बाद देखता है, देखा हमने डायरेक्ट करंट। डायरेक्ट करंट को क्या बोलते हैं, तो यहाँ पे हमने डायरेक्ट करंट का मतलब माइनस से लेके जो प्लस, जो एक फ्लो के अंदर ही काम करता है उसको क्या बोलते हैं, डायरेक्ट करंट बोलते हैं। उसके बाद हमने उसका अल्टरनेटिव देखा, अल्टरनेटिव करंट। तो अल्टरनेटिव करंट क्या होता है, एक ही सर्किट के अंदर एक से ज्यादा फ्लो के अंदर काम करता है, तो उसको क्या बोलते हैं, अल्टरनेटिव करंट। उसके बाद हमने देखा रेसिस्टेंस। रेसिस्टेंस का मतलब अवरोध, तो हम फ्लो के फ्लो के अंदर हम कैसे अवरोध को क्रिएट कर सकते हैं या अवरोध कैसे होता है, तो उसको क्या बोलते हैं, रेसिस्टेंस। उसके बाद हमने देखा रेसिस्टर। रेसिस्टर क्या होता है। उसके बाद हमने देखा रेसिस्टर के अंदर उसका कलर जो होता है वो क्या क्या का काम करता है, तो उसको हमने देखा। उसके बाद हमने देखा जो कलर कोड होता है उसके अंदर हम कितनी परसेंटेज वोल्टेज को हम सेव कर सकते हैं। तो आज हमने इतना देखा। तो आज हम आगे देखते हैं आपको असाइनमेंट। तो आज हमने जो अभी पढ़ा है उसके अंदर आपको यहाँ पे असाइनमेंट दिया गया है। उसका पहला क्वेश्चन ये है कि व्हाट इज रेसिस्टेंट, सेकंड है व्हाट इज क्लोज सर्किट, और तीसरा है व्हाट इज वोल्टेज. तो ये आपको लेक्चर कंप्लीटली करने के बाद ही आपको कंप्लीट करना है। आज हम इतना ही रहने देते हैं। Okay, thank you.